Hello students, welcome to Magnet Brains. आज जो हम आपके सामने पाठ लेकर आए हैं ये हमारे हिंदी साहित्य के काव्य खंड के से है। काव्य खंड में एक कविता लेकर आए हैं। जो ये कविता हमने आपके सामने रखी है, ये कविता लिखी है सुमित्रा नंदन पंत जी ने। क्या है इस कहानी में कि एक बच्ची है, वो अपनी माँ से बोल रही है कि मैं हमेशा छोटी रहना चाहती हूँ, मैं आपकी छोटी संतान हूँ और हमेशा छोटी ही रहना चाहती हूँ, क्योंकि जैसे ही मैं बड़ी होती हूँ आप मुझे छोड़ देते हो। जब तक छोटी रहती हूँ आप मुझे नहलाते हो, दुलारते हो, खिलाते हो, मेरे पीछे पीछे रहते हो, लेकिन जैसे ही मैं बड़ी होती हूँ आप मुझे छोड़ देते हो, इसलिए मैं हमेशा ही छोटी ही रहना चाहती हूँ। तो एक बच्चे के मन की ये कल्पना बहुत ही सुंदर प्यारी सी सामने रखी है सुमित्रा नंदन पंत जी ने। चलिए देखते हैं इसको हम। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोद में सोऊं, तेरा आंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा मां तेरे साथ, कभी न छोड़ूं तेरा हाथ। तो अब यहाँ पर क्या कह रही है वो बच्ची कि मैं आपकी सबसे छोटी संतान हूँ, मैं आपकी सबसे छोटी संतान हूँ और मैं तुम्हारी गोद को जो है कभी नहीं छोड़ूंगी। तेरा आंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा मैं तेरे साथ। तो कह रही है कि मैं तुम्हारा आंचल यानी कि तुम्हारी साड़ी का जो आंचल है वो उसको पकड़ के मैं हमेशा तुम्हारे साथ पीछे पीछे ही चलती रहूंगी, जिसे मैं कभी भी नहीं छोड़ूंगी। कभी न छोड़ूं तेरा हाथ, और कहीं पर भी मैं जाऊं कभी मैं तुम्हारा हाथ नहीं छोड़ूं। होता है ना, भीड़ बाजार में जाते हैं तो बच्चे माँ का हाथ एकदम टाइटली पकड़े रहते हैं कि कहीं हम खो ना जाएं, तो उसी तरीके से बोलती है कि मैं तुम्हारा हाथ हमेशा पकड़े रहूंगी, मैं कभी भी नहीं छोड़ूंगी। तो इसको कैसे लिखेंगे? मैं सबसे छोटी हूँ कविता के प्रश्न प्रथम पद में बच्ची कह रही है कि काश मैं अपनी माँ की सबसे छोटी संतान बनूं ताकि उसकी गोद में प्यार से सो सकूं। कि मैं छोटी संतान बनूंगी और उसकी गोद में बहुत ही आराम से सोऊंगी। प्यार से उसका आंचल पकड़कर हमेशा उसके साथ घूमूंगी और उसका हाथ कभी नहीं छोड़ूंगी। मतलब वो अपनी माँ की गोद में ही हमेशा रहना चाहती है, उसका आंचल पकड़ कर चलना चाहती है और कभी उसका हाथ नहीं छोड़ना चाहती। मतलब टोटल मिला के वो अपनी माँ का साथ कभी भी नहीं छोड़ना चाहती है। नेक्स्ट पैरा में क्या बोलती है? बड़ा बनाकर पहले हमको तो पूछ, तू पीछे छलती है मात, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। तो अब इस वाली में पंक्तियों में वो क्या बोल रही है कि जब हम बड़े होते हैं तो तुम क्या करती हो, मतलब जब तक छोटे रहते हैं तो आप हमारे साथ रहती हो, लेकिन जैसे हम बड़े होते हैं तो आप मुझे छलना शुरू कर देती हो। क्या बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे छलती है मात। मतलब जैसे ही हम बड़े होने लगते हैं तुम हमें छोड़ देती हो और हमसे पीछे हट जाती हो, हमें आगे आगे चलने देती हो और तुम हमसे पीछे हट जाती हो। हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात, और फिर हमेशा हमारा हाथ पकड़कर हमारे साथ दिन रात नहीं फिरती हो। तब तुम हमें स्वच्छंद कर देती हो अपने आप चलने के लिए, हमारे हाथ को नहीं पकड़ती हो। तो क्या कहती है, मैं सबसे छोटी हूँ कविता के इस पद में बालिका कह रही है कि जैसे ही हम बड़े हो जाते हैं माँ हमारा साथ छोड़ देती है, फिर वह दिन रात हमारे आगे पीछे नहीं घूमती, इसलिए हमें छोटा ही बने रहना चाहिए। तो जैसे ही हम बड़े होते हैं, भाई माँ, हर माँ क्या कहती है, जब तक बच्चा छोटा है सपोर्ट की ज़रूरत है, माँ करती है, लेकिन जैसे ही बड़ा होता है थोड़ा थोड़ा जब अपने आप में आने लगता है, संभलने लगता है, तो माँ धीरे धीरे उसको अपने आप करने देती है। क्यों? अगर अपने आप नहीं करेगी तो बच्चा नहीं सीख पाता है। तो यही कंडीशन में वो अपनी बोलती है कि जैसे ही हम बड़े होते हैं तुम हमसे पीछे हट जाती हो, हमें अकेला छोड़ देती हो, हमेशा हमारा हाथ पकड़ के नहीं रखती, इसलिए मैं हमेशा छोटी ही बना रहना चाहती हूँ, मैं बड़ी नहीं होना चाहती। अपने कर से खिला धुला मुख धूल पोंछ सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। तो अब क्या है, जब हम बड़े हो जाते हैं तो जो तुम छोटे में करती थी अब वो तुम हमारे साथ नहीं करती। छोटे में माँ क्या करती है, अपने कर से खिला, मतलब अपने हाथ से खिलाती हो, मुंह धुलाती हो, और खिलाने के बाद में मुंह भी धुलाती हो, धूल पोंछती हो। हम खेलते रहते हैं तो हमारे ऊपर जो धूल मिट्टी लग जाती है उस धूल मिट्टी को भी पूछ पोंछती हो, सज्जित कर गात, और हमें बड़े ही सुंदर से साफ सुथरा करके हमें सजा देती हो। थमा खिलौने, और फिर उसके बाद हमारे हाथों में तुम खिलौने भी थमाती हो, और फिर हम जैसे ही बड़े होते हैं हाथ में कि ये सब चीजें तुम करना छोड़ देती हो और हाथ में खिलौने नहीं थम खिलौने थमा देती हो, और हमें फिर सुखद परियों की कहानी भी नहीं सुनाती हो। क्यों? क्योंकि तब तुम हमें खिलौने थमा के छोड़ देती हो, जब हम छोटे थे तो हमें परियों की कहानी सुनाती थी। तो इसलिए हम छोटे ही रहना चाहते हैं, हम बड़े नहीं होना चाहते, ताकि तुम हमें हमेशा अपने हाथ से खिलाती रहो, हमारा मुख दिलाती रहो और हमेशा हमें अपने हाथ से ही तैयार करती रहो। तो कैसे लिखेंगे इसको? मैं सबसे छोटी हूँ कविता में बच्ची आगे कहती है कि बड़े होने के बाद माँ हमें अपने हाथ से नहलाती नहीं है, ना ही सजाती है और ना ही संवारती है। फिर तो माँ हमें प्यार से एक जगह बिठाकर खिलौने से नहीं खिलाती और परियों की कहानी भी नहीं सुनाती। तो जो कुछ वो बचपन में कर रही होती है, जैसे ही हम बड़े होते हैं वो हमें ये सब चीजें नहीं करती है।
वो हमको फिर अपने आप खेलने के लिए छोड़ देती है। तो इस तरीके से इस पूरी कविता में सुमित्रा नंदन पंत जी जो हमें बोल रहे हैं वो हर एक पंक्ति में बहुत ही सुंदर ढंग से हमको देखने को मिल रहा है। अब आगे पंक्तियों में क्या बोल रहे हैं, ऐसी बड़ी न होऊं मैं, तेरा स्नेह न खोऊं मैं, तेरे आंचल की छाया में छिपी रहूं निस्पर्श, निर्भय कहूं दिखा दे चंद्रोदय। तो अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं सुमित्रा नंदन पंत जी कि वो बच्ची कहती है कि ऐसी बड़ी न हूं मैं, ऐसा बड़ा नहीं होना चाहती कि तेरा स्नेह मैं खो दूं। मैं बड़ी हो जाऊंगी तो मैं तुम्हारा स्नेह खो दूंगी, मैं ऐसी बड़ी नहीं होना चाहती। तेरे आंचल की छाया में छिपी रहूं, मैं चाहती हूं कि मैं तुम्हारी आंचल की छाया में हमेशा छिपी रहूं, उसका स्नेह पाती रहूं और निर्भय होकर वहां पे रहूं। भाई अपनी माँ के आंचल में हम रहते हैं ना तो हमें किसी चीज का डर नहीं होता। बाहर दुनिया में निकलते हैं तो हमें तरह तरह के डर घेरते हैं। तो वही बोलती है कि मैं हमेशा तुम्हारे आंचल में रहकर एकदम निर्भय होकर रहना चाहती हूँ, कहूँ दिखा दे चंद्रोदय। तो इसी तरीके का एक चंद्रोदय मैं देखना चाहती हूँ। तो यहाँ पर क्या दिया है, चंद्रोदय का मतलब दुलार प्यार जो है, मैं हमेशा तुम्हारा दुलार प्यार देखना ही चाहती हूँ। तो क्या है, मैं सबसे छोटी हूँ कविता के अंतिम पद में बच्ची कह रही है मुझे बड़ा नहीं बनना, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो मैं माँ का आंचल का साया खो दूंगी, जिसमें मैं निर्भर और निर्भय और सुरक्षित होकर आराम से सो जाती हूँ। अतः बच्ची हमेशा छोटी ही रहना चाहती है, क्योंकि बड़ा होने के बाद उसे माँ का प्यार और दुलार नहीं मिलेगा। तो ये कविता जो हमने पढ़ रहे हैं हमको बड़ी अच्छी लग रही है कि एक छोटी सी बच्ची किस तरीके से बोल रही है कि हम बड़े नहीं होना चाहते, अपनी माँ से दूर नहीं होना चाहते। जो माँ और पिताजी का बिना किसी, कहते हैं ना, बिना किसी लालच के जो हमें स्नेह मिलता है वो स्नेह हम खो देते हैं। हमें बाहर दुनिया में ये स्नेह कहीं नहीं मिलेगा। हमेशा कुछ ना कुछ पाने की कामना रहती है कि हम इसको अगर कुछ बात भी करें तो हमें इसके बदले में कुछ मिलना चाहिए। लेकिन माँ और बाप का प्यार ऐसा रहता है जिसके बदले में हमें कभी कुछ नहीं देना पड़ता, बस वो हमें मिलता ही जाता है। तो इस कविता में हमने इसे बहुत ही सुंदर ढंग से देखा भी है कि उस प्यार को एक छोटी सी बच्ची नहीं खोना चाहती है। इसके प्रश्न उत्तर भी हम थोड़ी देर में आपके लेके आपके सामने आएंगे लेके। Thank you, bye bye.